गाजा के रण में इसराइली सेनाएं अब धीरे धीरे कमजोर होती नज़रा रही हैं हमास के लड़ाके एक एक कर इसराइली बलो पर हावी हो रहे हैं इसराइली हमलों के द्वारा खंडर बन चुके गाजा का अब हमास फाइदा उठा रहा है उसके लड़ाके घात लगाकर और चुन-चुन कर इसराइली बलो को अपना निशाना बना रही है गाजा में जारी इस गुरिला युद्ध में हमास के लड़ाके इसराइली सेनिकों पर पूरी तरह से हावी है हमास के लड़ाकों ने गाजा की जमीन के नीचे भारी भरकम विस फोटकों का जाल बिछा रखा है जिसकी चपेट में आने से इसराइल अपने एक-एक सैनिक को खोता जा रहा है इसी बीच इसराइली बलों ने बताया कि उत्री गाजा में उनके टैंक पर हमला होने से उसके दो रिजर्विस्ट मारे गए है दोनों जवान उसकी आठवी रिजर्व आम ब्रिगेट के भीतर 119 वी बटालियन के सदस से थे इसके अलावा गाजा के दक्षणी हिस्से में एक ब्लास्ट में भी कई IDF के जवानों की जान चली गई वही इसराइली मीडिया ने गाजा की बिल्डिंग में विस्फोट की खबर दी है जिसमें कई सैनिक मारे गए बताया गया कि मिलिटरी हेलिकॉप्टर गाजा में हुई घटना के कई घायलों को लेकर अलकुज के शारे जेडेक अस्पताल पहुचा है इससे पहले इसराइली सेना का एक बखतर बंध वाहन विस्फोट की चपेट में आने से उसमें आठ सैनिकों के मारे जाने की खबर भी आई जान गवाने वालों में 601 वी इंजीनिरिंग बतालियन की एक कमपनी का डिप्टी कमांडर भी शामिल था इसके अलावा बीते दिनों दक्षणी गाजा में तीन इसराइली सेनिकों के साथ मेजर रैंक के एक कमपनी कमांडर की मौत भी हो गई थी बीते साल साथ अक्टूबर को गाजा यूद की शुरुआत के बाद से मरने वाले इसराइली सेनिकों की संख्या बढ़कर 661 हो गई है इसमें गाजा में जमीनी हमलों की शुरुआत के बाद से मारे गए 311 सेनिक भी शामिल हैं इसके अलावा 3600 से ज्यादा इसराइली सैनिक इसमें घायल हुए हैं। इसराइली मीडिया उटलेट्स ने भी माना कि दक्षनी गाजा में एक बक्तर बंद वाहन में सो रहे उसके आठ इसराइली सैनिकों की हमास के हमले में मौत हो गई है। इस बीच अलकासिम ब्रिगेड ने खुलासा किया कि राफा शहर के पश्चिम में तेलल सुल्तान में साओधी पड़ोस में घुसने वाले इसराइली वाहनों के खिलाफ उसके लड़ाकों ने घात लगाकर इसराइली बलो पर करारा हमला किया। रेजिडेंस ग्रुप की माने तो D9 सैने बुल्डोजर को अलियासीन 105 शेल ने निशाना बनाया। इससे वो आग का गोला बन गया। जिसके बाद उसमें मौजूद इसराइली बलो की जान चली गई। इस दोरान रेस्क्यू टीम के आने के तुरंद बाद लड़ाकों ने एक नामेर एपीसी यानी बक्तर बन वाहन को अलियासीन 105 गोले से निशाना बनाया। जिसके कारण उसमें भीशन विस्फोट हुआ और उसके सभी चालक दल के सदस्से मारे गए। हालक इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस हमले में आठ इसराइली सेनिकों की जल कर मौत हो गई जिसने राफा में नामेर जैसी एपीसी को निशाना बनाया। अलकासिम के बयान से पहले ये बताया गया था कि एपीसी पर एक एंटी टैंक गोल अदागा गया था जिसके कारण वहन में विस्फोट हुआ और आग लग गई जिसके अंदर सो रहे आठ सैनिकों की मौत हो गई मारे गए लोगों में इसराइली सेना का एक लड़ाकू पहानों में से एक गिना जाता है